नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे योटिब चानल कर्मा आयूरवेदिक पैरलाइसिस ट्रीटमेंट में जहां आज हम आपको बताने वाले हैं कि पैरलाइसिस के पेशेंट अपने फलो के अहर में किन चीजों का सेवन कर सकते हैं वैसे तो पैरलाइसिस एक गंभीर समस्या है, जिसका अगर समय पर इलाज ना हो, तो यह आपके लिए काफी हानिकारख हो सकती है लेकिन आपको बता दे कि बिमारी चाहे जो भी हो जितना जरूरी उसके लिए दवाई होती है उतना ही जरूरी आपके द्वारा लिया गया अहार भी होता है तो चली, अब आपको बताते हैं कि Paralysis के पेशेंट कौन से फलों को शामिल कर सकते हैं पेरलाइसिस के पेशेंट अनार, अनानास, फालसा, हल्दी, सेप, पपीता, चैरी और तर्बूच को शामिल कर सकते हैं तो ये थे वो कुछ फल जिसका सेवन पेरलाइसिस के पेशेंट कर सकते हैं उमीद आपको मारी दीजानकारी पसंद आई होगी फिलाल आज के लिए बस इतना ही हम फिर मिलेंगे एक नई विशे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार